तो जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया उनका देल से दने मात थैंके सो मच तो रिडिंग है मेसेज़ेस के लिए उनके दिल के मेसेज़ेस आपके क्या है जाने कोशिश करते हैं रिडिंग जाने जेनल है कलेक्टिव है प्लीज इस बात का ध्यान रहे रिक्वेस्ट है तो देखते हैं अगर situation no contact blocked है या फिर दिल की बात नहीं कह रहे हैं तो देखते हैं इन messages की थूँ वो आपसे कहना क्या चाते हैं Express your love Pay attention to the signs Leave your passion Hidden And make the effort Major changes So मैंने कहा था ना शाम की इडिडिंग में जब आया था कि इनके लाइफ पे बहुत कुछ चीज बहुत कुछ चेंज़ बहुत मेजर है बहुत कुछ बदल रहा है बहुत कुछ ट्रांस्फरेशन है आपको बताना बहुत चात है कि क्या है, क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या नहीं, क्या चल रहा है, लाइफ में, क्या तकलीफ है और आपको वह कितना मेज़ कर रहे है आपका साथ, सपोर्ट और आपका प्यार भी इने ना आपसे बहुत उम्मीद है यही जैसे आपका प्यार कभी भूले नहीं है और नहीं भूल सकते हैं बस यह प्यार दिले दिल में रह गया है और खास करके इस situation में अभी जहां पे आपकी तरफ से वो energy, वो feelings वो नहीं feel हो रही है तो जैसे इनका कहना है Please express your love जहां पे आपका जो प्यार है, वो attention है जो आपका concern है, आपका care है हर चीज मिसके जाने है और उस चीज के लिज़े से तरफ गए हो यह आपको ना इशारों में कुछ समझाना चाते हैं या फिर universe आपको इशारों में कुछ समझाना चाते हैं इनके messages जैसे पॉसिबल है कि अगर आपका सवाल है कि या क्या या भी याद कर रहे है तो आपको इनका नाम दिखने लगेगा या इनके रिलेटेड ऐसे कोई चीज जहां पर वस इनका एसास हो और यह भी चाहते हैं और आप भी आपके लिए कि जैसे हम एक दूसरे के खुशी के लिए जो प्यार जो फीलिंगर से खुशी में जो आप लोग खुश होते थे वैसे इस दिन मे या जिन्देगी वापस आ जाया है अब अनको पता है कि इन्हें लेने हैं इस निशे में लेकिन समाव हालाथ ठीक नहीं है और ये आपसे जो छुपा रहे है ये इदो ने आपसे जो छुपाया है या छुपा रहे है वो आपको बताना ज़रूर चाहते हैं बताना ज़रूर चाहते हैं ये इंसान आपको खोने से बहुत डर रहा है आपके लिए कोई डिसिजन लिया हो या कुछ है पट समाव आपका एक हुना भी बस हुना उनके लाइफ में बहुत माइन रखता है ये बात उनको अभी बहुत ज़दा स्टॉग्डी फील हो रही है बट हालातों की विज़ से ये सामने इसा दिखा नहीं सकते बता नहीं सकत है इन्हें आपका इंतजार है अगें मैंने शाम के लिए नहीं का नमबर डिलेट किया कुछ लोग के लिए बहुत ज़दा स्पेसिपिक है इन्हें आपका नमबर डिलेट किया है तो लिटली ये कम्मीनिकेशन है आपकी तरफ से एक्सपेक्ट कर रहे है तो अगें इस तो अपके पिक्टर इन्हें संभाल की रखिए है और उन्हें उन पिक्चेस को वह बहुत दिल से लिखते है बहुत जद़ा बहुत जदर रिल से लिए नहीं पता नहीं कि वैसा इक स्टॉंग गट फिलिंग है एससा है कि हम मिल्ने क लिई बने है हम लिए नित धुसरे के लेकिन यह आपसे move on करनी पारें, करनी पारें, I am deeply sorry that I am walking from you, इन्होंने आपके साथ जो गलती की है, आपके against, like, especially अचनक से गायब होना, आपको छोड़ के चले जाना, आपको importance ना देना, आपके लिए decision ने लेना, इन्हें बहुत बज़ा पच्छाव हो रहा है, I didn't mean to hurt you, जान बूच की तकलीफ देने का इनका कोई इरादा नहीं था, It doesn't feel right being apart from you, so आपसे दूर रह के तो बिलकुल खुशी नहीं हो रही है, Your presence in my life has turned my world upside down, आपका होना और आपका नहीं होना, अभी जिंदगी में बहुत बहुत बहुतल पुतल करेट करता है, I want to hold you, यह आपको थामना चाहते हैं, It's still not our work, इन्हें ऐसे लगता है कि अभी तक सब कुछ ख़तम नहीं हुआ है, और ऐसे ही सब कुछ ख़तम नहीं हो सकता, I know you're the one for me, पता है कि उनको एक गट फिलिंग हो रही है, कि एक ऐसास हो रहा है कि आप एक दूसरे के लिए हो, एक दूसरे को मिल लेंगे जरूगा, मिलेंगे जरूगा, बले सिचुएशन के दिने हैं ख़राब नहीं हो, So, हालाद जैसे पहले बदले थे, तो हो सकते ना, हालाद अभी भी बदलता सबहते हैं, So, ये थी रिदिंग, I hope आपको कुछ गाइदेंस मिली हो, लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना न भूले, पॉसिनल डिडिंग के लिए लिए लिंक दिस्क्रिशन बॉक्स में हैं, प्लीज कोई फेक कमेंट का जवाब ना दें, Thank you universe, Thank you universe, Thank you universe,